हेलो फ्रेंड्स, हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 18। क्या करना है हमें, मल्टीप्लाई करनी है इस वाले एक्सप्रेशन की और इस वाले एक्सप्रेशन की। ओके, तो हम क्या लिखेंगे, वी हैव, क्या है हमारे पास, minus two upon three A square B, इसकी मल्टीप्लाई करनी है six upon five A cube B square से। ओके, तो मल्टीप्लाई करनी मैंने आपको पहले वाले क्वेश्चंस में भी सिखा रखी है कि जो हमारा यहाँ से कैंसिल होता है किसी भी सेम टेबल से ऊपर और नीचे, तो वो हम कैंसिल कर देते हैं। ओके, तो जैसे यहाँ पर थ्री से ये कैंसिल हो रहा है, थ्री वन जार थ्री और थ्री टू जार सिक्स, तो मल्टीप्लाई करके कितना आ रहा है, टू टू जार फोर, तो माइनस फोर अपॉन फाइव। ए और बी आ रहे हैं, तो ए की टोटल पावर कितनी हुई, टू और थ्री फाइव, बी की total power one plus two that is three. तो ये हमारा मल्टीप्लाई करके आ गया, राइट। अब आगे क्या कह रहे हैं, verify your result four A is equals to two and B is equals to three. अभी हमें अपना रिजल्ट वेरीफाई भी करना है कि हमारा जो आंसर आया है वो ठीक है या नहीं है। तो वेरिफिकेशन करेंगे। वेरिफिकेशन कब करेंगे, इसमें हम ए की वैल्यू टू पुट करेंगे और बी की वैल्यू थ्री पुट करेंगे। तो जब वेरिफिकेशन करेंगे तो हम इसको टू साइड्स में डिवाइड कर देंगे, left hand side and right hand side, means L H S and R H S. अब देखो एल एच एस में लिखेंगे जो हमें क्वेश्चन में गिवन था, तो means two upon three A square B into six upon five A cube B square. और आर एच एस में क्या लिखेंगे, जो हमारा आंसर आया है minus four upon five A की पावर फाइव एंड बी की पावर थ्री। अब इसमें हम ए की वैल्यू टू और बी की वैल्यू थ्री पुट करेंगे, राइट। तो देखो minus two upon three, A की पावर टू है और ए की वैल्यू कितनी है टू, मीन्स की टू को टू टाइम्स लिखेंगे, इंटू बी, बी की value three, into six upon five into A cube, means A की वैल्यू को थ्री टाइम्स लिखो, ठीक है, बी स्क्वायर, बी की वैल्यू थ्री मीन्स थ्री को टू टाइम्स लिखो। ओके, अब इधर देखते हैं minus four upon five into A की पावर फाइव है, ए की वैल्यू है टू, मीन्स टू को यहाँ पर फाइव टाइम्स आप नोट करोगे। Okay, one two three four five into B की पावर थ्री, बी कितना है थ्री, तो थ्री को कितनी टाइम्स लिखेंगे हम, थ्री टाइम्स लिखेंगे। अब इनको सॉल्व करते हैं, जैसे कि थ्री से थ्री कैंसिल हो गया। और कोई नंबर कैंसिल हो रहा है तो उसको करेंगे, अदरवाइज इनकी हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो मल्टीप्लाई करके कितना आएगा हमारा इन सब का? तो हम स्टार्टिंग के इन तीनों की मल्टीप्लाई कर लेते हैं। Two two jar four two jar eight minus eight into six two jar twelve, twelve two jar twenty four, twenty four के टू से मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टी एट। फिर इनकी जो बच रहे हैं उन दोनों की करते हैं तो थ्री थ्री जार नाइन अपॉन में कितना आया फाइव। अब इन तीनों नंबर की मल्टीप्लाई करते हैं, एट की मल्टीप्लाई फोर्टी एट से करेंगे तो कितना आएगा three hundred eighty four minus as it is into nine upon five. इन दोनों की मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आएगा minus three four five six upon five. Okay, अब इधर सॉल्व करते हैं आर एच एस वाले को। Four two jar eight, eight two jar sixteen, sixteen two jar thirty two, means कि हम यहाँ तक सॉल्व कर चुके हैं। तो इसको लिख लेते हैं minus thirty two. Two two jar four, four three jar twelve, twelve three jar thirty six, यहाँ तक सॉल्व हो गया। और लास्ट में क्या बचा थ्री अपॉन फाइव। ओके, अब थ्री से मल्टीप्लाई इसकी करते हैं माइनस थर्टी टू की, तो कितना आ जाएगा minus ninety six into thirty six upon five. Ninety six की मल्टीप्लाई थर्टी सिक्स से करेंगे तो three four five six upon five as it is और माइनस एज it is. तो फ्रेंड्स ये देखो इसमें एल एच एस और आर एच एस दोनों की वैल्यू बिल्कुल सेम आ रही है। तो हम क्या लिखेंगे, here L H S equals to R H S, equal आया है ना, तो क्या बोल देंगे हैंस वेरीफाइड। इसका मतलब आपने जो मल्टीप्लाई करी थी उसका आंसर आपका ठीक है। Okay right, now start next question. बिल्कुल सेम गिवन है हमें क्वेश्चन नंबर 19 भी 18 की तरह। हमें क्या करना है, पहले इन दोनों की मल्टीप्लाई करनी है। तो कैसे लिख देंगे, we have क्या है हमारे पास minus eight upon twenty one x square y cube की मल्टीप्लाई करेंगे minus seven upon sixteen x y square से। कैंसिल करेंगे, जो कैंसिल हो जाएगा एट वन जार एट, एट टू जार सिक्सटीन, सेवन वन जार सेवन, सेवन थ्री जार ट्वेंटी वन, तो ऊपर वन आया, माइनस माइनस प्लस हो गया, अपॉन में थ्री टू जार सिक्स। वेरिएबल क्या क्या आ रहे हैं, एक्स और वाई, तो एक्स की कितनी पावर आएगी टू और वन, थ्री, वाई की पावर कितनी आएगी थ्री और टू फाइव। तो मल्टीप्लाई करके हमारा ये आंसर आ गया। ओके, अब हमें वेरीफाई करना है अपना रिजल्ट, तो क्या हेडिंग डालेंगे इसके लिए, वेरिफिकेशन। वेरिफिकेशन जो करेंगे हम वो किन वैल्यूज के लिए करना है, जब हमारे पास एक्स थ्री होगा और वाई टू होगा। फिर से दो साइड बना लेंगे, एक लेफ्ट हैंड साइड और दूसरा right hand side. Left hand side में क्या लिखेंगे, जो हमें गिवन है उसको एज it is लिख लेंगे मल्टीप्लाई के साइन के साथ। ओके, और आर एच एस में क्या लिखेंगे, जो हमारा आंसर आया है मल्टीप्लाई करके, ये आंसर आया था तो ये हो गया हमारा आर एच एस में। अब इसमें वैल्यू पुट करते हैं minus eight upon twenty one, x के प्लेस पर थ्री, तो थ्री का स्क्वायर इंटू वाई का क्यूब, वाई की वैल्यू टू है तो two into two into two into minus seven upon sixteen की मल्टीप्लाई करेंगे एक्स से मीन्स थ्री से into y square means two into two. अब जो कैंसिल होगा वो हमें कैंसिल करना है, जैसे थ्री सेवन जार ट्वेंटी वन, सेवन से सेवन कैंसिल हुआ, टू एट जार सिक्सटीन और एट से एट कैंसिल हुआ। ओके, तो जो बचे हुए नंबर्स हैं उनकी मल्टीप्लाई करते हैं, थ्री टू जार सिक्स, सिक्स टू जार ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जार twenty four, twenty four into three to jar six और माइनस माइनस प्लस, तो ट्वेंटी फोर की सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स फोर जार ट्वेंटी फोर, सिक्स टू जार ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन। तो ये हमारा सॉल्व होके आ गया। अब आर एच एस में सारी वैल्यूज पुट करेंगे, one upon six into x cube, x की वैल्यू क्या है थ्री, तो थ्री का क्यूब मीन्स थ्री को थ्री टाइम्स लिखेंगे into y to the power five, y की वैल्यू टू, तो टू को फाइव टाइम्स हम यहाँ पर नोट करेंगे। ओके, वन टू थ्री फोर फाइव हो गया। अब देखो कैंसिल करते हैं, थ्री टू जार सिक्स और एक टू से एक टू कैंसिल हो गया, तो बचे हुए नंबर्स की मल्टीप्लाई हम करेंगे, थ्री थ्री जार नाइन, नाइन टू जार एटीन, एटीन टू जार थर्टी सिक्स, बचे हुए नंबर्स की एक साथ टू टू जार फोर मल्टीप्लाई करते हैं थर्टी सिक्स की फोर से, फोर सिक्स जार ट्वेंटी फोर, फोर थ्री जार ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, तो one hundred forty four. L H S में भी आंसर कितना आ रहा था one forty four, R H S में भी कितना आ रहा है वन फोर्टी फोर। तो हम क्या लिखेंगे, हेयर एल एच एस इक्वल हुआ आर एच एस के, जब दोनों इक्वल हो गए हैं तो हम क्या बोलेंगे, hence verified. Okay, this is answer. Now start next question. Question number twenty, हमें क्या गिवन है, find the value of this into this, means कि हमें इन दोनों की मल्टीप्लाई करनी है, वैल्यू निकालना है, तब हमारी ए की वैल्यू वन होगी और बी की वैल्यू जीरो पॉइंट फाइव होगी, राइट। तो देखो हम क्या करेंगे, टू पॉइंट थ्री ए की पावर फाइव बी की पावर टू की मल्टीप्लाई करनी है one point two a square b square से। तो आप यहीं पर इनके वैल्यूज भी पुट कर सकते हो और पहले मल्टीप्लाई करके आंसर लिखोगे फिर उसमें वैल्यू पुट कर सकते हो। ओके, तो मैं यहाँ पर डायरेक्ट वैल्यू पुट करती हूँ। ए की पावर फाइव मीन्स वन को हमें फाइव टाइम्स लिखना है, बी की वैल्यू, सॉरी बी की पावर टू और कितनी वैल्यू है जीरो पॉइंट फाइव, तो टू टाइम्स आ जाएगा zero point five into zero point five. Next one point two into a square, one into one और बी स्क्वायर है तो zero point five into zero point five multiply करते हैं। यहां से यहां तक की एक साथ करेंगे तो क्या आ जाएगा टू पॉइंट थ्री, क्योंकि वन से ही मल्टीप्लाई करनी है।
इन दोनों की एक साथ कर लेते हैं तो क्या आ जाएगा? फाइव फाइव जार ट्वेंटी फाइव और साथ में दो डिजिट से पहले डेसिमल आ जाएगा। इंटू यहाँ से यहाँ तक की एक साथ करते हैं तो वन पॉइंट टू, सेम ऐसे इन दोनों की एक साथ करते हैं तो जीरो पॉइंट टू फाइव। अब देखो zero point two five, zero point two five की एक साथ मल्टीप्लाई कर लेंगे तो zero point zero six two five, क्योंकि ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव होता है। टू डेसिमल प्लेस यहाँ है, टू डेसिमल प्लेस यहाँ है, फोर हो गए तो फोर डिजिट से पहले डेसिमल लगेगा। ओके, टू पॉइंट थ्री की मल्टीप्लाई कर लेते हैं हम वन पॉइंट टू से, तो कितना आ जाएगा? टू पॉइंट सेवन सिक्स। अब इन दोनों की आप मल्टीप्लाई करोगे, आपको मल्टीप्लाई करनी आती भी है और मैंने सिखा भी रखी है, तो कितना आंसर आ जाएगा? Zero point one seven two five. This is answer, right. Now start next question number twenty one. ये भी बिल्कुल आपको ऐसे ही करना है। Minus eight u square v six की मल्टीप्लाई करेंगे माइनस टू you we से। ओके, यू की वैल्यू टू पॉइंट फाइव दे रखी है तो यू के प्लेस पर टू पॉइंट फाइव पुट करेंगे, उसका क्या करना है? स्क्वायर। तो यहाँ पर हम टू टाइम्स लिख लेंगे, two point five into two point five into v की पावर सिक्स, मीन्स वन को सिक्स टाइम्स लिख लेंगे, one two three four five six. Okay, minus twenty into u और इंटू वी वन. तो minus eight as it is लिखा, टू पॉइंट फाइव की टू पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स पॉइंट टू फाइव आ जाएगा और वन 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 की मल्टीप्लाई करेंगे तो वन ही आ जाएगा। माइनस ट्वेंटी की मल्टीप्लाई टू पॉइंट फाइव से करेंगे तो टू की मल्टीप्लाई टू पॉइंट फाइव से करेंगे तो कितना होता है? फिफ्टी। ओके, और ट्वेंटी से करेंगे तो एक जीरो और आ जाएगी। एक डिजिट से पहले पॉइंट लगाना है तो यहाँ पर आ जाएगा और इंटू वन लेफ्ट कर देंगे। अब माइनस एट की मल्टीप्लाई करते हैं सिक्स पॉइंट टू फाइव से, तो कितना आएगा हमारा मल्टीप्लाई करके माइनस फिफ्टी, सॉरी यहाँ पर मल्टीप्लाई भी था, ठीक है, तो कि, मल्टीप्लाई करेंगे किससे? माइनस फिफ्टी से, ये जो पॉइंट जीरो है इसको हटा देंगे तो फिफ्टी की फिफ्टी से मल्टीप्लाई करेंगे या फाइव की फाइव से तो twenty five zero zero as it is, और दो बार यहाँ पर माइनस थे तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा प्लस का। और अगर आप यहाँ पर चाहते हो फ्रेंड्स ये यहाँ पर माइनस है ना, तो आप इसको ब्रैकेट में भी इस तरह से लिख सकते हो ताकि कंफ्यूजन ना हो, आपका मल्टीप्लाई का साइन नहीं रह जाए जैसे हमारा भी रह गया था। ओके, आई होप फ्रेंड्स आपको समझ आए होंगे। Please share your queries and feedback in comment section. Thank you.